हेलो मेरे प्यारे viewers, welcome back to Cook Easy and Delicious. Friends, kitchen में काम करना, किचन में कुकिंग करना, उसके साथ साथ ही हमें किचन की क्लीनिंग भी करनी पड़ती है और किचन की क्लीनिंग करते करते हमारे किचन टॉवल्स कुछ इस तरीके के हो जाते हैं। देख सकते हैं आप, कभी कभार तो जब हम धोकर सुखा देते हैं इसी तरीके के टॉवल्स को तो वो सुबह में बिल्कुल अकड़ जाते हैं। आपके साथ भी ये सब होता है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। आप देख सकते हैं कि ये किचन टॉवल बहुत ही ज़्यादा गंदा हो रहा है। मैंने इससे गैस वगैरह सब चीज़ क्लीन कर ली थी और मैंने इसको वॉश नहीं किया क्योंकि मुझे आपके साथ इसकी वीडियो शेयर करनी थी कि मैं बहुत ईजीली किचन से कैसे किचन टॉवल के ज़िद्दी से ज़िद्दी दाग निकाल देती हूँ। तो बहुत ही इजी तरीका है, मैं आपके साथ शेयर करूँगी जिससे आपका बहुत सारा टाइम बच जाएगा। और आप जब किचन में दूसरे काम करते हैं तो आप बस इसको सोक कर देना और फिर पाँच मिनट बाद वॉश कर लेना, तो आपके किचन टॉवल भी बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएंगे। तो मैं आपको अपने किचन टॉवल्स की हालत दिखा देती हूँ। ये देखिए कितने साफ़ और क्लीन लग रहे हैं ना। तो आप भी इस तरीके से कैसे रख सकते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले एक बर्तन लीजिए, बड़ा बर्तन लेना, उसमें आप गर्म पानी ऐड करें। गर्म पानी ऐड करने के बाद मैं यहाँ पर ना डिटर्जेंट ऐड कर रही हूँ, कोई भी जिससे हम कपड़े धोते हैं ना वो आप ऐड कर दें। दो चम्मच भरकर मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। साथ ही मैं यहाँ पर लिक्विड जेल विम वाला एक टेबल स्पून ऐड कर दे रही हूँ। अगर आपके पास लिक्विड जेल नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। साथ ही मैंने यहाँ पर ऐड किया है सोडा, मीठा खाने का सोडा, और आधा टेबल स्पून मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ कास्टिक सोडा। कास्टिक सोडा आपको किसी भी किराना शॉप पर मिल जाएगा। साथ ही में नमक ऐड करेंगे और यहाँ पर दो टेबल स्पून करीब विनेगर ऐड करेंगे, जिसे सिरका कहते हैं चाइनीज़ में, जिसे हम यूज़ करते हैं। तो मैं यहाँ पर टू टेबल स्पून विनेगर ऐड कर दूँगी और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, जो कास्टिक सोडा होता है ना, उससे बहुत जल्दी हमारे किचन टॉवल जो है ना क्लीन हो जाते हैं, लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि किसी किसी को स्किन प्रॉब्लम होने से हाथों में एलर्जी हो जाती है। तो इस तरीके से मैं क्या करूँगी, चम्मच की मदद से इसे अच्छे से क्या करूँगी, डिप कर दूँगी पानी के अंदर और इसको हमने क्या करना है, सोक करना है। ये बहुत ही ईजी वे होता है, जब आप किचन में दूसरे काम कर रहे होते हैं तो आपको अलग से इसके लिए टाइम नहीं निकालना पड़ता। बस आप इस तरीके से आ, क्या करें, एक डब्बे के अंदर detergent, caustic soda and normal वाला सोडा, ये सारी चीज़ें मिक्स करके रख लें। इससे जब आपको किचन टॉवल वॉश करने हो तो उसी डब्बे को उठाइए और क्या कीजिए, पानी के अंदर दो चम्मच भरकर डाल दीजिए और किचन टॉवल को सोक कर दीजिए। तो ये भी आपके लिए आसान हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि पानी का कलर कितना चेंज हो चुका है, सारी गंदगी जो है टॉवल की वो पानी के अंदर निकलने लगी है। ये देखिए, अब आपने फिर उस टॉवल को क्या करना है, दो से तीन बार बल्कि चार बार भी आप टैप वाटर के नीचे अच्छे से वॉश कर लें। ये नया किचन टॉवल नहीं है, ये वही है। एक दो दाग रह चुका है जो बहुत ही ज़्यादा मतलब रह जाता है ना, जैसे हल्दी का ज़्यादा डार्क दाग हो तो बहुत हल्का सा दाग इस पर रह गया है। अगर मैं इसको दोबारा वॉश करती तो शायद वो भी निकल जाता। ये देखिए, लेकिन पहले से काफ़ी बेहतर हो चुका है। आप देख सकते हैं इसकी हालत काफ़ी अच्छी हो चुकी है, बिल्कुल नया जैसे लग रहा है। तो ये नया नहीं है, ये वही किचन टॉवल है जिसको मैंने सोक करके रखा था। इसका कलर बिल्कुल साफ़ हो चुका है।
तो आप इसी तरीके से क्या करें करें अपने kitchen towel को अच्छे से वॉश वॉश किया करें और आप दो से तीन kitchen towel बना के रखें। जब एक गंदा हो जाए तो आप एक को वॉश करें। और सबसे ज़रूरी बात मैं आपको बताऊंगी कि kitchen towel को वॉश करने के बाद हमेशा जिस जगह आपके घर में धूप आती है वहाँ पर सुखा दें। धूप से क्या होता है, उसके अंदर से जर्म्स भी निकल जाते हैं और जो स्टिकी दाग होते हैं ना, वो धूप के कारण क्या हो जाते हैं, रिमूव हो जाते हैं। तो आप इस तरीके से ज़रूर इस इस मेथड को फॉलो करना। अगर फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और कमेंट करना और thanks for watching this video.